आप सभी का आपके अपने YouTube channel super concept classes में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम लोग class 10th हिंदी ए के मॉडल सेट 5 का कंप्लीट सॉल्यूशन करने वाले हैं। और ये हमारा हिंदी ए का लास्ट मॉडल सेट है। अगर आपने जो अभी तक मैंने आपको जितना भी मॉडल पेपर का सॉल्यूशन बताया है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाइए और वहां से आप लोग हर एक वीडियो को देखिए। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल का आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आपको इसी चैनल पर अभी तक का जो भी मॉडल पेपर आया हुआ है, चाहे किसी भी क्लास का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मिल जाएगा। और अगर आपको किसी और सब्जेक्ट का चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक करके हम लोग हर एक क्वेश्चन के आंसर को बहुत ही सिंपल तरीके से और इजी तरीके से समझेंगे। तो देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है पैसेज का है। तो यहाँ पर ये जो पैसेज है यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोग पढ़िएगा, फिर नीचे जो क्वेश्चन है उसका आंसर दीजिएगा। तो देखिए हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर 1 है क्या है कि संसार की प्रत्येक जाति ने अपनी भाषा में किसके बारे में कहानियां लिखी है। देखिए संसार की प्रत्येक जाति ने अपनी भाषा में चंद्रमा के बारे में कहानियां गढ़ी है। ये तो क्वेश्चन बोला गया है, तो चंद्रमा के बारे में, और कवियों ने रचनाएं रची है। ठीक है सर, तो वही मैंने लिख दिया है कि संसार की प्रत्येक जाति ने अपनी भाषा में चंद्रमा के बारे में कहानियां गढ़ी है और कवियों ने रचनाएं रची है। कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। आगे देख लीजिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रमा को किन किन उपनामों से संबोधित किया गया है। तो देखिए अगर आप लोग पैसेज को पढ़ेंगे तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि किसी ने उसे रजनीपति माना, तो किसी ने उसे रात्रि की देवी कहकर पुकारा, किसी ने विराहिनी ने उसे अपना दूत बनाया, तो किसी ने उसके पीलेपन से क्षुब्ध होकर उसे बूढ़ा और बीमार ही समझ लिया। ठीक है सर, तो ये चीज़ आपको लिख देना है। तो यहाँ पर मैंने वही चीज़ लिख दिया है, देख देख के सिंपल से आपको लिख देना है, लिख दीजिए, कोई प्रॉब्लम कोई इशू नहीं है। अगला क्वेश्चन जो है सर क्वेश्चन नंबर 3 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है कि बालक को शांत करने का क्या उपाय था। तो बालक को शांत करने का जो उपाय है, देखिए यहाँ पर यह भी लिखा गया है कि बालक को शांत करने के लिए एक ही उपाय था, चंदा की छवि को पानी में दिखा देना। ठीक है, तो वही चीज मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि बालक को शांत करने के लिए एक ही उपाय था, चंदा की छवि को पानी में दिखा देना। कोई दिक्कत नहीं होगा, आराम से लिखिए, एकदम सिंपल होता है। पैसेज से आंसर लिखना देख देख के कौन सी बड़ी बात है। आगे देखिए जो बड़ी बात है क्वेश्चन नंबर 4 और 5, और यहाँ पर ये हमारा व्याकरण का है, यहाँ पर अथवा दिया गया है, ऊपर में एक क्वेश्चन, नीचे में एक क्वेश्चन, और जब भी अथवा रहेगा तो दो क्वेश्चन रहेगा और दोनों में से मात्र आपको एक ही क्वेश्चन का आंसर देना है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको दोनों का दोनों क्वेश्चन का आंसर बता दूंगा ताकि आप लोग सीख पाए, अच्छे तरीके से समझ पाए। यहाँ पर जो एक क्वेश्चन है कि बहुव्रीहि समास किसे कहते हैं, उदाहरण सहित स्पष्ट करें। तो देखिए बहुव्रीहि समास माने क्या होता है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ क्या होता है। जैसे कि समास जो होता है ना, समास का जब विग्रह करेंगे तो उसमें जो पद होगा ना, जैसे फर्स्ट पद सेकंड पद जो भी होगा, तो बहुव्रीहि समास में तीसरा पद भी आता है जो हमारा मेन होता है। जैसे अगर दशानन का बात किया जाए तो रावण का बात होता है, लंबोदर बोलेंगे तो गणेश जी हो जाते हैं, तो इसी प्रकार से हो जाएगा। जैसे बिना पानी बोलेंगे तो माँ सरस्वती जी हो जाती है, तो इसी प्रकार से चीज होता है। और मैंने लिख दिया कि जिस समास में कोई पद प्रधान ना होकर, ठीक है, मतलब जो दिया गया पद है वो पद प्रधान ना होकर किसी अन्य पद की प्रधानता होती है, वो अपने पदों से भिन्न किसी विशेष विशेष कोई विशेष संज्ञा का विशेषण है उनको बहुव्रीहि समास कहा जाता है। जैसे दशानन, दस है आनंद जिसके, ठीक है, दस है आनंद जिसके, थोड़ा अच्छे से लिखिएगा, दस है आनंद जिसके, यानी क्या हो जाएगा, रावण हो जाएगा। क्लियर है। देखिए यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है दशानन का एक क्वेश्चन दिया गया, तो इसको हम लोग अच्छे तरीके से लिखना चाहेंगे तो कैसे लिखेंगे। देखिए दशानन, ऐसे दशानन हो गया, डैश देना है, समास विग्रह करेंगे तो दस है, दस है आनन, आनन, दस है आनन जिसके, तो ये हो जाएगा हमारा दशानन, दस है आनन जिसके, जिसको हम लोग बोलेंगे रावण। ठीक है सर, इस क्वेश्चन का भी मैंने आंसर दे दिया यहीं पर, जो एग्जांपल दिया इससे रिलेटेड एग्जांपल दे दिया, एक तीर में दो निशाना हो गया। यहाँ पर ये जो दशानन है एक अलग सा नाम आ रहा है, इसलिए हमारा ये कौन सा हो जाएगा, तो ये हमारा बहुव्रीहि समास हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बहुव्रीहि समास हो जाएगा। देख लीजिए कितना सिंपल क्वेश्चन था, कितना सिंपल था, नोट डाउन कर लीजिएगा। आगे देखते हैं, तो यहाँ पर ये आनंद नहीं है, आनंद है। ठीक है सर, इसको आप लोग सुधार लीजिएगा, मैंने आपको पहले ही बता दिया। यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। यहाँ पर ऊपर में दो तो प्रश्न है, नीचे यहाँ पर आपका प्रश्न है, अथवा दिया है, या तो आप ऊपर वाले का आंसर दीजिएगा या फिर नीचे वाला का, लेकिन यहाँ पर मैं आपको अभी फिलहाल दोनों का दोनों बताऊंगा। देखिए यहाँ पर कौन नंबर क्या है कि श्याम जरा उठकर बाहर देखो, दरवाजा कौन खटखटा रहा है, इस वाक्य में बाहर किस प्रकार का शब्द है। यहाँ पर ये जो बाहर है ना, बाहर, ये बाहर हमारा कौन सा शब्द है, तो बाहर हमारा अविकारी शब्द है। कैसा शब्द है, अविकारी शब्द। क्या है, अविकारी शब्द है, जिसको हम लोग अव्यय भी बोलेंगे। और यह इसको हम लोग बोलेंगे यहाँ पर एक्चुअल में ये जो चीज है ना, ये क्या है, स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। क्या है, स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। अगर आप लोग स्थानवाचक क्रिया विशेषण को पढ़ेंगे तो ये चीज आपको वहां पर मिल जाएगा। ठीक है सर, ये हो गया। अब देखिए ख नंबर क्या है कि लिंग, वचन और कारक के आधार पर परिवर्तन नहीं होने वाले शब्द को क्या कहते हैं, तो इसको बोला जाता है अविकारी शब्द। मतलब ये चेंज नहीं होता है, चाहे आपका लिंग का इफेक्ट हो, वचन का इफेक्ट हो, कारक का इफेक्ट हो, किसी का भी इफेक्ट हो, मतलब चेंज नहीं होगा, उसको बोलेंगे अविकारी शब्द। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो कौन नंबर, देखिए मैं आपको फिर से अच्छे तरीके से बता देता हूँ। यहाँ पर ये जो हमारा, इसमें भी हम लोग लिखेंगे अविकारी शब्द, अविकारी शब्द आंसर में, और इसमें भी आंसर में लिखेंगे अविकारी शब्द। ठीक है, अविकारी शब्द, इस प्रकार से लिख दीजिए, दोनों काम यहाँ से हो गया। अब नीचे जो क्वेश्चन दिया गया यहाँ पर आपको अविकारी शब्द को चुनना है कि कौन सा है, तो यहाँ पर हमारा और है और यहाँ पर हमारा कल है। एक जगह पे हमारा अविकारी शब्द क्या हो गया, और हो गया, और एक जगह पर क्या हो गया, कल हो गया। ऐसे ही सिंपल से आपको चुनना है और लिखना है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि हमारा किताब का होने वाला है। ऊपर में एक पैसेज है, नीचे में यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है, तो आप पढ़िए और आंसर दीजिए। ये आपका एक्चुअल में छाया मत छूना का है और ये आपका मृग तृष्णा वाला है, ये भी आपका छाया मत छूना का ही है। तो हम लोग नीचे वाले क्वेश्चन का आंसर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर अथवा दिया है, या तो आप ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर लिखिए या फिर आप नीचे वाला क्वेश्चन का आंसर लिखिए। तो यहाँ पर देखिए नीचे वाला क्वेश्चन क्या कि मृग तृष्णा किसे कहते हैं, छाया मत छूना कविता में इसका प्रयोग किस अर्थ में हुआ है। तो चलिए बात करते हैं, एक करके समझते हैं। देखिए मृग तृष्णा माने क्या होता है कि रेगिस्तान में गर्मी के दिनों में जब हिरण को तेज प्यास लगती है तो हिरन इधर उधर भटकता है और उसे रेगिस्तान में दूर तेज धूप में पानी प्रतीत होता है, परंतु जब हिरन उसके पास जाता है तो उसे पानी नहीं मिलता, केवल रेत ही मिलता है। मतलब जब प्यासे मतलब हिरन जो रहते हैं, जब वो मतलब रेगिस्तान में इधर उधर भटकते हैं तब उनको लगता है कि रेत में कहीं पर पानी है, लेकिन जब उनके समीप जाता है तो उनको पानी वहाँ पर नहीं मिलता, केवल केवल रेत ही मिलता है। इस कारण उनकी प्यास नहीं बुझती। फिर हिरन आगे बढ़ता है और पुनः उसे दूर की रेत पानी जैसी प्रतीत होती है। इस प्रकार हिरन हमेशा भ्रमित रहता है, इसे ही मृग तृष्णा कहते हैं। क्लियर हो गया, प्रॉब्लम सॉल्व। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन। कन्यादान कविता में माँ ने बेटी को ऐसा क्यों कहा कि पानी में झांक कर अपने चेहरे पर मत रिझना, मतलब जो भी अपना मतलब रंग रूप है उस पर मतलब फिदा मत हो जाना, उस पर मतलब तुम डिपेंड मत हो जाना। यहाँ पर देखिए इसका आंसर क्या है कि कन्यादान के समय माँ अपनी बेटी से कहती है कि पानी में झांक कर अपने चेहरे की सुंदरता देखते हुए प्रसन्न मत हो जाना। इस बात से तात्पर्य यह है कि मुखड़े की जिस सुंदरता और कोमलता पर स्त्री स्वयं को गर्वान्वित समझती है वही उसके लिए बंधन का कारण बन जाता है। यहाँ पर जो स्वयं लिखिएगा, ये देखिए यहाँ पर एक अनुस्वर है, ठीक है सर, ये ठीक है, इस प्रकार से आपको लिख देना है। अब अगला जो क्वेश्चन है question number eight, question number eight क्या है देख लीजिए। यहाँ पर दो चीजें हैं, एक ऊपर में क्वेश्चन है, एक नीचे क्वेश्चन है, अथवा दिया है, दोनों में से एक क्वेश्चन का आंसर देना है। तो हम लोग नीचे वाले क्वेश्चन का आंसर देते हैं कि बिस्मिल्लाह खां के व्यक्तित्व की विशेषताओं को अपने शब्दों में लिखें। देखिए क्या क्या उनका मतलब है, ठीक है, जो विशेषता है, जो गुण है। पहला क्या है कि भारत रत्न की उपाधि मिलने के बाद भी उनमें घमंड कभी नहीं आया। देखिए भारत रत्न मिला है लेकिन फिर भी उनके मन में, उनके मतलब मन में कभी घमंड आया ही नहीं, अहंकार आया ही नहीं। उनमें संगीत के प्रति सच्ची लगन तथा सच्चा प्रेम था। वे अपनी मातृभूमि से सच्चा प्रेम करते थे। वे एक सीधे साधे तथा सच्चे इंसान थे। ईश्वर के प्रति उनके मन में अगाध भक्ति थी। मुस्लिम होने के बाद भी उन्होंने हिंदू धर्म का सम्मान किया तथा हिंदू मुस्लिम एकता को कायम रखा। ये हो गया उनके गुण यानी कि विशेषता। आगे देखिए question number nine. Question number nine क्या है कि फादर कामिल बुल्के भारतीय संस्कृति के एक अभिन्न अंग है, किस आधार पर ऐसा कहा गया है? तो फादर बुल्के सैंतालीस वर्षों तक भारत में रहे। उन्होंने रामकथा पर शोध किया। उन्होंने पहला अंग्रेजी से हिंदी का शब्दकोश तैयार किया। वे हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने के पक्षधर थे, इसलिए फादर बुल्के को भारतीय संस्कृति का अभिन्न अंग कहा जाता था। मतलब ये भी मतलब सपोर्ट में थे कि मतलब हिंदी को ही राष्ट्रभाषा बनाया जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है? तो क्वेश्चन नंबर टेन है कि जॉर्ज पंचम की नाक लगाने वाली खबर के दिन अखबार चुप क्यों थे? देखिए ब्रिटिश सरकार को दिखाने के लिए किसी जिंदा, यहाँ पर अनुस्वर दीजिएगा, किसी जिंदा इंसान, इंसान थोड़ा गलत है, इंसान को ऐसे लिखिएगा, ठीक है, इंसान की नाक जॉर्ज पंचम की लाट की नाक पर लगाना किसी को पसंद नहीं आया। एक्चुअल में क्या हुआ था, जो जॉर्ज पंचम का जो मूर्ति था उसका नाक नहीं मिला, ठीक है, तो नाक नहीं मिला तो क्या किया गया, एक जिंदा इंसान का उसका उसमें नाक लगा दिया गया, जो कि मतलब लोगों को पसंद नहीं था। इसके विरोध में अखबार भी उस दिन चुप रहे। यदि वे सच छाप देते तो पूरी दुनिया क्या कहती। दुनिया के लोग जब जानते कि आज़ादी के बाद भी दिल्ली में बैठे हुक्मरान आज भी अंग्रेजों के आगे अपनी दुम हिलाते हैं, तो बस इसीलिए मतलब अखबार वाले चुप थे। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है यहाँ पर है हमारा एक्चुअल में यहाँ पर लेटर है, ऊपर में एक है, नीचे में एक है, अथवा है ऊपर वाला लिखिए या फिर नीचे वाला लिखिए। चलिए ऊपर वाला लिखते हैं। क्या है कि अपने मोहल्ले में नियमित विद्युत आपूर्ति हेतु सहायक विद्युत अभियंता को एक अनुरोध पत्र लिखिए। चलिए हम लोग लिखते हैं इसको। देखिए, सेवा में महाप्रबंधक विद्युत संस्थान रांची, जो भी यहाँ पर जगह का नाम होगा आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। दिनांक यहाँ पर लिख दीजिएगा जिस दिन आप लोग लिख रहे हैं, मतलब जिस दिन आप लोगों को एग्जाम दीजिएगा उसका डेट दे दीजिएगा। विषय बिजली आपूर्ति में बाधा, ठीक है। महाशय सबने निवेदन यह है कि आजकल हम छात्रों की वार्षिक परीक्षाएं चल रही है, लेकिन नगर की बिजली व्यवस्था बिल्कुल खराब है। दिन हो या रात हम बिजली के होने का भरोसा नहीं कर सकते। कभी-कभी शाम को पाँच से दस दस बजे तक बिजली गायब रहती है। यह हमारे भविष्य के साथ खिलवाड़ है। कृपया हमारी परीक्षाओं का ध्यान रखते हुए बिजली आपूर्ति नियमित करने की कृपया करें। धन्यवाद। भवदीय जो भी नाम होगा लिख दीजिएगा। जगह का नाम आप थोड़ा यहाँ पर सटा के लिखिएगा, इस प्रकार से, जैसे रांची लिखा गया तो रांची लिख दीजिएगा। जो भी लिखना है आप अपने हिसाब से देखिएगा और लिखिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो इस प्रकार से करिएगा, जगह का नाम कुछ भी डाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन निबंध का है और यहाँ पर दो निबंध है, एक है हमारा बिरसा मुंडा और एक है हमारा मेरे प्रिय अध्यापक। आपको जो वाला अच्छा लगता है आप लिख सकते हैं, अथवा है या तो ऊपर वाला या फिर नीचे वाला। तो अभी हम लोग फिलहाल ऊपर वाला लिख देते हैं, बिरसा मुंडा जी के ऊपर हम लोग निबंध लिखते हैं। भूमिका देखिए, झारखंड राज्य के रांची जिले में एक आदिवासी समुदाय रहता है। इस समुदाय का नाम मुंडा समुदाय है। मुंडा समुदाय के लोग मुंडारी बोली बोलते हैं। बिरसा मुंडा मुंडा समुदाय के महान एवं वीर क्रांतिकारी थे। इनका जन्म रांची जिले में अड़की प्रखंड के उलीहातू गांव में 15 नवंबर 1875 ईस्वी में हुआ था। आगे देखिए सर, आगे क्या है, बाल्यावस्था एवं शिक्षा। इनकी प्रारंभिक शिक्षा चाईबासा मध्य विद्यालय में हुई। ये उच्च शिक्षा नहीं प्राप्त कर सके। बचपन से ही बिरसा क्रांतिकारी विचारों के बालक थे। वे सदा न्याय का पक्ष लेकर खड़े हो जाते थे। न्याय का साथ देना इनका स्वभाव था। वे बहुत बहादुर और साहसी थे। बचपन में वे खूब बांसुरी बजाते थे। अपने से बड़ों को खूब आदर करते थे। बच्चों के प्रति उनके हृदय में गहरा प्यार था। कर कार्य देखिए, कार्य क्या है। बड़े होने पर खेती बाड़ी कर, करते और पशुओं को चराते थे। उस समय भी वे अपने साथियों को अच्छी सीख देते थे। वे झूठ बोलने, चोरी करने और शराब पीने को पाप समझते थे। वे सबों को इसी का उपदेश देते थे। आदिवासी लोग उनके गुणों से प्रभावित हुए, सभी उनका आदर करने लगे। इसलिए आदिवासी लोग उन्हें भगवान बिरसा कहने लगे। वे स्वयं मांस मछली नहीं खाते थे और लोगों को भी इन्हें खाने से मना करते थे। वे सबों को प्रेम और भाईचारे का उपदेश देते थे। आगे सर यहाँ पर देखिए, आगे है अंग्रेजों से संघर्ष। क्या है कि जंगल की ठेकेदारी को लेकर अंग्रेजों से बिरसा भगवान का झगड़ा हो गया। आदिवासियों के हितों की रक्षा के लिए उन्होंने आदिवासियों को संगठित किया। माइल पहाड़ी पर अंग्रेजों और आदिवासियों के बीच भयानक लड़ाई हुई। इस लड़ाई में आदिवासियों की हार हुई। भगवान बिरसा को अंग्रेजों ने पकड़कर जेल में डाल दिया। कुछ दिनों तक जेल में रहने के बाद जेल से छूट गए। ठीक है, बिरसा जी जेल से छूट जाते हैं।
जेल से निकलते ही बिरसा भगवान ने फिर विद्रोह कर दिया। आदिवासियों का नेतृत्व बिरसा भगवान ने किया। बिरसा भगवान फिर पकड़े गए। जेल में बिरसा भगवान का स्वास्थ्य खराब हो गया। अस्वस्थ अवस्था में ही उनकी मृत्यु जेल में 9 जून उन्नीस सौ ईस्वी में हो गई। उपसंहार जो यहाँ पर लास्ट जो क्लाइमैक्स है देख लीजिए क्या है कि बिरसा भगवान महान क्रांतिकारी थे। आदिवासी समाज को दुर्गुणों से बचाना चाहते थे। वे आदिवासियों के हक की लड़ाई जीवन भर लड़ते रहे। आज वे हमारे बीच नहीं है, पर उनका नाम सदा अमर रहेगा। आदिवासी उनकी पूजा भगवान की तरह करते हैं। इस दुनिया में उसी का नाम अमर होता है जो अपने समाज और राष्ट्र के लिए अपना जीवन अर्पित कर देते हैं। क्लियर हो गया। अगला जो क्वेश्चन है, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है विज्ञापन का, देख लीजिए सर क्या है कि हर्बल तेल का एक विज्ञापन लगभग 50 शब्दों से तैयार करें। ठीक है, हर्बल तेल 20% की छूट दे दिया गया है। ये हर्बल तेल है, यहाँ पर एक कंघे भी मुफ्त में दिया जा रहा है। यहाँ पर हर्बल तेल बोला गया, ये नहीं बोला गया कि दर्द का है या फिर बालों का है, तो यहाँ पर मैंने बालों का लिख दिया। तेल की विशेषताएं क्या है कि बालों का झड़ना रोके, बालों को लंबा और काले बनाए, बालों को चमकदार बनाए, अस्सी प्रतिशत जड़ी बूटी से निर्मित, किफायती दामों में। संपर्क करें, mobile number, email ID S C C यानी कि Super Concept Classes मैंने दे दिया है at the rate Gmail dot com. जो भी होगा इस प्रकार से लिखिएगा, बहुत ही सिंपल होता है सर। तो देखिए सर, आप लोगों के लिए इतना कुछ किया जा रहा है, लगातार बार बार इतना मॉडल पेपर का सॉल्यूशन कराया जा रहा है, इसलिए आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करिए, जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर से जरूर शेयर कर दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।